जब डोमेन लेने की बात आती है तो यूजुअली लोग जो है वो कंफ्यूज रहते हैं कि कहाँ से ले नहीं ले, क्या गूगल डोमेन से जो है वो डोमेन लेना एक अच्छा ऑप्शन होगा या नहीं होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं प्राइसिंग की। ओके, तो प्राइसिंग में आपको जो है वो कुछ ऐसा ज़्यादा अंतर तो नज़र नहीं आता है गोडैडी में, या फिर अगर आप गूगल डोमेन ले रहे हो या फिर होस्टिंगर हो गई, बिग रॉक हो गई, नेमचीप हो गई, तो इनमें जो है प्राइसिंग का उतना ज़्यादा अंतर नहीं आता है। अगर आप लंबे तरह समय तक खेलना चाहते हो, इस लंबे समय तक समय तक इस फील्ड में रहना चाहते हो, तो प्राइसिंग उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है। लेकिन एक प्लेटफॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट रहता है कि आप जो है वो कहाँ से ले रहे हो, बाद में जो है वो आपको ट्रांसफ़र करने का ऑप्शन देते हैं या नहीं देते हैं। तो उस केस में गो गूगल डोमेन बहुत ही अच्छा है, ट्रस्टेड है, और गूगल पे ही आपकी जो है वो एडसेंस फाइनली अप्रूव करवाने के लिए, तो एडसेंस के लिए जो है वो आप गूगल का ही सहारा लोगे। तो कहीं ना कहीं google domains जो और ब्लॉगर पे काम करना चाहते हो तो उसके लिए भी बहुत अच्छी है। और गोडैडी ये सभी भी को भी मैं ख़राब किसी को नहीं कहना चाहूँगा क्योंकि सभी अच्छे हैं। ओके, ये थोड़ी मोड़ी बीस उन्नीस बीस का अंतर आता है, लेकिन अगर आप गूगल डोमेन से लेना चाहते हो तो मैं बस इतना ही कहूँगा कि जो आपने ज़्यादा सुना है बस उसी से लो। तो मेरी मैंने जो है वो तीन वेबसाइट से यूजुअली परचेज़ किया हुआ है और सभी का मैं ट्राई करते रहता हूँ, लेकिन मेनली तीन पे मैं फोकस करता हूँ। एक तो सबसे फॉरमोस्ट हो गई गोडैडी, उसके बाद सेकंड में हो गई गूगल डोमेन, और एक तो हो गई होस्टिंगर, लेकिन होस्टिंगर से कम। ओके, ये दोनों बहुत ही अच्छे हैं। आप जो है वो गूगल डोमेन को हंड्रेड परसेंट रिलाई कर सकते हो। कुछ कुछ जो है वो टी एल डी हो गई, टी एल डी जैसे कि डॉट शॉप हो गई, डॉट लाइव हो गई, तो इन सभी की जो है रिन्यूअल चार्जेस गूगल पे बहुत ज़्यादा रहती है। और कुछ कुछ की जो है वो आपको और जगह नहीं मिलेंगे, लेकिन यहाँ गूगल पे मिल जाएंगे। ओके, कुछ कुछ जो आपको गोडैडी पे नहीं मिलेंगे, आपको नेमचीप पे नहीं मिलेंगे, बिग रॉक पे नहीं मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे जो है वो आपको वो डोमेन की टी एल डी जो है वो मिल जाएगी। तो वो यहाँ पे गूगल में बहुत ही अच्छा एक बेनिफिट रहता है, तो आप डेफिनेटली इस पर ट्रस्ट कर सकते हो। और गूगल डोमेन एक ट्रस्टेड भी है, means all across the world चलती है गूगल, तो आप हंड्रेड परसेंट गूगल डोमेन पर ट्रस्ट कर सकते हो और आप इससे परचेज़ कर सकते हो। Okay, so go and purchase and thanks for watching the video and have a good day.